जी, आज का लेक्चर बड़ा मज़ेदार होने वाला है क्योंकि अब हम एक प्रैक्टिकल एग्जांपल की तरफ जाने लगे हैं और हम ये देखेंगे कि हमारे पास करंट ऑप्शंस क्या हैं whenever we want to develop a deep learning application. अब ये जो आर्किटेक्चर की मैंने अभी बात की, इससे मुराद हम क्या लेते हैं? अगर मैं आपसे गूगल पे कहूँ कि सर्च करें कि यार what are different deep learning architectures, तो आप फ़ौरन ही एक सेकंड में देख लेंगे कि डिफरेंट आर्किटेक्चर्स कौन कौन से हैं। कुछ का आपने नाम पहले भी सुना होगा, जिनमें हमारे पास डिफरेंट आर्किटेक्चर्स की जब हम बात करते हैं तो हम कह सकते हैं एलेक्स नेट है, गूगल नेट है, वी जी जी नेट है, वी जी जी के फिर डिफरेंट फ्लेवर्स हैं, सिक्सटीन वी जी जी है, वी जी जी नाइनटीन है, ले नेट है एंड सो ऑन, और इस तरह काफ़ी सारे और भी आर्किटेक्चर्स मौजूद हैं। अब कमिंग मॉड्यूल में हम इन आर्किटेक्चर्स के बारे में वन बाय वन देखेंगे भी सही, इनके आर्किटेक्चर्स के बारे में बात करेंगे, इनकी डिटेल्स पे भी बात करेंगे। लेकिन इस मॉड्यूल में मैं सिर्फ दो बेसिक क्वेश्चंस का आंसर देना चाहूँगा। पहली चीज़ ये है कि आर्किटेक्चर से मुराद क्या होता है, और दूसरी चीज़ ये है कि हम क्यों आर्किटेक्चर्स को पढ़ना चाहते हैं। फर्स्ट वन, आर्किटेक्चर से मुराद ये होता है हमारे पास, जब हमने आर्किटेक्चर की बात करते हैं तो हमारे पास हमेशा आर्किटेक्चर से मुराद ये चीज़ होती है कि हमारे पास एक इनपुट है और एक आउटपुट है। इनपुट और आउटपुट जो है ये दोनों हमारे पास डिफाइंड होती हैं, हमें पहले से मौजूद होती हैं। इससे मुराद ये है कि अगर हमने लेट से एक इमेज में से फेस को डिटेक्ट करना है तो इनपुट के लिए ज़रूरी है कि हमारे पास एक इमेज या वीडियो और उसमें फेस मौजूद हो। और आउटपुट क्या है, आउटपुट जो होगी वो वन या ज़ीरो होगी कि अगर फेस मौजूद है तो वन आउटपुट होगी और अगर फेस मौजूद नहीं है तो ज़ीरो आउटपुट होगी। ये तो हो गया इनपुट और आउटपुट मॉड्यूल। अब मेन है आर्किटेक्चर। आर्किटेक्चर से मुराद क्या होता है? आर्किटेक्चर से मुराद ये है कि दरमियान में हमारे पास क्या हो रहा है, इनपुट से आउटपुट कैसे कन्वर्ट हो रही है। जब हम Convolution न्यूरल नेटवर्क्स की बात करते हैं या Deep Learning के फ्रेमवर्क्स की बात करते हैं तो स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट कॉन्वनेट और कन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क्स हमारे पास लेयर्स हैं डिफरेंट। अब वो लेयर्स क्या थी? पहली लेयर होती है Convolution लेयर्स। Convolution लेयर में हमारे पास क्या होता है, मैं पहले भी बता चुका हूँ, तीन हिस्से होते हैं उसके। पहला होता है Convolution ऑपरेशंस, जिसमें हम डिफरेंट फिल्टर्स लगाते हैं Convolution के लिए। दूसरा हमारे पास होता है एक्टिवेशन फंक्शन, जिसमें हम लीनियर डाटा को नॉन लीनियर डाटा में कन्वर्ट करते हैं। और तीसरा होता है हमारे पास Pooling लेयर, जो ऑप्शनल है Pooling लेयर्स। तो ये तो हमारे पास आ गया पहला हिस्सा जिसके अंदर हम आर्किटेक्चर में फर्स्ट पार्ट करते हैं। दूसरा हिस्सा होता है हमारे पास Fully Connected Layers का। Fully Connected Layers का आइडिया सिंपल क्या था कि यहाँ पर आके हमारा जो Deep Learning का फ्रेमवर्क है वो न्यूरल नेटवर्क्स में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे ट्रेडिशनल न्यूरल नेटवर्क्स का काम करते हैं कि हमारे पास डिफरेंट लेयर्स होती हैं और उनके अंदर में डिफरेंट नोड्स हैं और वो डिफरेंट लेयर्स में कन्वर्टेड हैं, और फिर हर नोड जो है वो एक नोड जो एक लेयर वाली नोड है वो दूसरी लेयर की नोड के साथ कनेक्टेड है और वो सिस्टम हमारा फोर्थ और बैकवर्ड मूव करता है। तो ये सिंपल आर्किटेक्चर का था। सेकंड क्वेश्चन ये था, वाई स्टडी आर्किटेक्चर्स। इसके कुछ जवाब हमने यहाँ पे भी दिए हुए हैं, आइए इनको वन बाय वन हम देख लेते हैं।
पहला, first one, we study existing architectures because we want to understand those existing architectures so that we can design our own architecture. इससे मुराद क्या है? अगर मैं आपसे कहूँ कि यार एक नई चीज़ डेवलप करनी है तो सबसे आसान तरीका क्या है, पहले आप उस जैसी पुरानी चीज़ को पढ़ो, स्टडी करो, अंडरस्टैंड करो। जब आप उस चीज़ को अंडरस्टैंड कर लोगे तो फिर आप अपनी नई चीज़ उसके कंपैरेटिवली बना सकते हो, उसके कंपैरिजन में एक नई चीज़ प्रोड्यूस कर सकते हो। तो इंपॉर्टेंट क्या हुआ कि हम अंडरस्टैंड करना चाहते हैं पुराने आर्किटेक्चर्स को so that we can develop our own new architecture. Second one, use one of the existing architectures for our own problems. बजाय इसके कि हम एक नया आर्किटेक्चर बनाएं। नया आर्किटेक्चर से मुराद अगेन क्या है, जिसमें हमारी Convolution लेयर्स भी होंगी, Pooling लेयर्स भी होंगी, एक्टिवेशन लेयर्स भी होंगी, उसके बाद हमारे Fully Connected Layers भी होंगी, सब कुछ हमें डिफाइन करना पड़ेगा फर्स्ट वन में। उसकी बजाय why not use already developed architecture. क्यों? क्योंकि ये जो ऑलरेडी डेवलप्ड आर्किटेक्चर है ये बहुत हाई फर्म्स ने बनाया है। जैसे फॉर एग्जांपल गूगल नेट का जो आर्किटेक्चर है वो गूगल की कंपनी ने बनाया हुआ है। वीजीजी की जैसे मैंने एग्जांपल दी, विजुअल ज्योमेट्रिक ग्रुप जो है ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का ग्रुप है। इसी तरह लेनेट की बात करें तो ये भी किसी बड़ी फर्म का आर्किटेक्चर होगा। एलेक्सनेट की बात करें ये भी बड़ी फर्म का आर्किटेक्चर है। तो इसका मतलब इसी तरह Facebook वालों ने आर्किटेक्चर अपना दिया हुआ है, आईबीएम वालों ने दिया हुआ है, तो सब डिफरेंट बड़ी फर्म ने आर्किटेक्चर दिए हैं। जब ये आर्किटेक्चर इतनी बड़ी फर्म ने दिए हैं तो लाहमाला इनके पीछे बहुत ज़्यादा थिंकिंग प्रोसेस इन्वॉल्व होगा और उसी थिंकिंग प्रोसेस को से बचने के लिए हम डायरेक्ट उनके डाटा, उनके आर्किटेक्चर को यूज़ कर सकते हैं अपने डाटा के लिए। तो सेकंड रीज़न ये है एग्जिस्टिंग आर्किटेक्चर्स पढ़ने के लिए कि हम उन्हीं के आर्किटेक्चर्स को फॉलो करने। थर्ड और फाइनल जो काफ़ी बड़ी रीज़न है, use existing architecture along with their pre trained weights for our own problems. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली चीज़ है और बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्यों? होता क्या है कि जब हम एक आर्किटेक्चर बनाते हैं, जैसे मैंने अभी कहा कि Convolution लेयर्स हैं, Pooling लेयर्स हैं, इसी तरह हमारे पास Fully Connected Layers हैं, एक्टिवेशन फंक्शंस हैं एंड सो ऑन। अब क्या है कि हमारे पास क्या है कि हमारे पास प्रीवियस आर्किटेक्चर है जिसमें ये सारी लेयर्स जो हैं इनकी ट्रेनिंग हुई हुई है। ट्रेनिंग से मुराद क्या है कि लेट से मैं कहता हूँ यार ऑब्जेक्ट रिकग्निशन में मैंने काम करना है और मैं चाहता हूँ कि मैंने ना मोबाइल डिटेक्शन पे काम करना है एक इमेज के अंदर, तो मे बी गूगल नेट ने एक आर्किटेक्चर दिया जिसके अंदर ये सारी लेयर्स डिफाइंड है और इनके वेट्स भी डिफाइंड है। अब लेट से जो इन्होंने आर्किटेक्चर दिया उसमें आईफोन के बारे में थी इन्फॉर्मेशन कि आईफोन का अगर मोबाइल हो तो वो उसे आइडेंटिफाई कर ले। अब मैं लेट से एक और मोबाइल ले आता हूँ जो इससे साइज़ में छोटा है, लेट से नोकिया का कोई छोटा सा बिल्कुल सा आम सा मोबाइल ले आता हूँ और मैं चाहता हूँ कि इसके लिए मैंने कोड लिखना है, तो वजह इसके कि सारी ट्रेनिंग मैं खुद करूँ, नंबर वन पहला पूरा आर्किटेक्चर ही मैं लिखूँ, बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा। दूसरा ये कि इसी के आर्किटेक्चर को यूज़ करूँ एज it is, वो पॉसिबल नहीं होगा इस केस में। तो मुझे क्या चाहिए कि बजाय इसके कि मैं सारी चीज़ें स्टार्ट से लिखूँ या सारी चीज़ें एज it is use करूँ, why not दरमियानी स्टेज पे रहूँ। वो है ये तीसरी चीज़ कि मैं क्या करूँ, उनके जो वेट्स हैं उनको यूज़ करूँ, यानी कि जो उनका आर्किटेक्चर, वहाँ एंड में हम अपनी Fully Connected Layers या अपनी जो स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन है वो चेंज कर दें और अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर लें।
अब मैंने तीन चीज़ें बताई हैं और इनकी डिटेल हम आहिस्ता आहिस्ता आगे भी देखेंगे कि अपना आर्किटेक्चर हम कैसे बनाते हैं, इसी तरह हम वेट्स को कैसे ऊपर नीचे करते हैं और फीचर्स वगैरह को कैसे एक्सट्रैक्ट वगैरह करके यूज़ करते हैं। तो ये with the passage of time जो है हम डिफरेंट मॉड्यूल्स में देखते जाएंगे। अच्छा, अभी जो है मैं इस वाले मॉड्यूल में सिंपल एक सबसे पहला जो आर्किटेक्चर था लेनेट के नाम से उसको एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन उससे पहले मैंने कुछ फ्रूट ऑफ थॉट्स रखी हैं, कुछ चीज़ें सोचने के लिए रखी हैं। Convolution के अंदर हमने ये देखा था कि Convolution के अंदर हमारे पास एक इमेज होता है और एक फिल्टर होता है। इमेज का एक साइज़ होता है, फिल्टर का साइज़ होता है। यूजुअली जो है फिल्टर का साइज़ स्मॉल होता है, लेकिन इन दोनों की जो विड्थ और हाइट है वो डिफरेंट हो सकती है, पर डेप्थ जो है वो सेम होती है। अब थोड़ा सा हम एक फिल्टर की टाइप है या एक्सप्लेनेशन हमें चाहिए थी वन बाय वन फिल्टर की, उसके बारे में कुछ मैं डिटेल डिस्कस करना चाहूँगा। One by one convolution usually use one by one size filter on the input. इससे मुराद हमारे पास क्या है कि अगर हमारे पास लेट से ये इमेज है जिसके अंदर मल्टीपल रोज और मल्टीपल कॉलम्स हैं, वन बाय वन फिल्टर का मतलब क्या होगा, ये जिसके अंदर एक सेल है हमारे पास सिर्फ। अब इसका यूजेज थोड़ा सा हम देखेंगे, लेकिन उससे पहले recall from the output size formula. Output size क्या होता है हमारे पास जब फिल्टर को हम अप्लाई करते हैं, that was n minus f divide by s plus one. इसका मतलब ये था कि एन जो था वो हमारे पास इनपुट साइज था, एफ जो था फिल्टर साइज है, एस स्ट्राइड है। तो अगर हमारे पास एक इनपुट हो 56 बाई 56 की तो और फिल्टर साइज अगर वन होगा तो एस जो है, और एस अगर वन है तो then हमारे पास आउटपुट साइज क्या है 56 बाई 56 से बनेगा। इसका मतलब क्या है कि अगर हमारे पास फिल्टर साइज वन बाय वन का है तो जो इनपुट है और जो आउटपुट है वो हमेशा सेम रहेगी, बराबर रहेगी। Make sense? Good. अच्छा, अब हम क्यों फिर इसको one by one size filter को यूज़ करते हैं, जबकि जब हम क्लियर बार बार कहते रहेंगे Convolution जो है वो हमारे साइज को रिमूव कर रिड्यूस करती है। हमेशा ज़रूरी नहीं है कि वो रिड्यूस करे, अगर हम पैडिंग यूज़ कर लेंगे तो वो साइज हम सेम भी रख सकते हैं। लेकिन अभी देखते हैं कि वन बाय वन का हमें एडवांटेज क्या हो रहा है। हमने जो अभी एग्जाम्पल उठाई है, अगर input size is 56 by 56 by 4 जो मैंने यहाँ पे दिया है, तो क्या होगा, width into height into depth. और अगर 32 filters of size 1 by 1 by 64 अगर हम ये लगाते हैं तो आउटपुट क्या हो जाएगी, 56 into fifty six into thirty two. इसका मतलब यह है कि विड्थ और हाइट सेम रहेगी, डेप्थ हमारी कम हो जाएगी। If only one filter of size 1 by 1 into 64 is applied on uh, input size of 56 into 56 into 64, then output would be 56 into 56 into 1. अगर हम सिंपल एक बाय एक का बढ़ाते हैं, एक बाय एक का एक का लगाते हैं, तो इनपुट हमारी चेंज ही नहीं होती, वहीं की वहीं रहेगी। इसका मतलब ये जो वन बाय वन का जो फिल्टर है ये क्या कर रहा है, इनपुट को और आउटपुट को सेम रख रहा है, सिर्फ डेप्थ को जो है वो कैटर कर रहा है या मेजर कर रहा है। This means depth is reduced from 64 to 34, so 32। यही जो मैं अभी वर्ड यूज कर रहा था कि क्या हुआ कि जब हमने वन बाय वन का फिल्टर लगाया तो विड्थ और हाइट जो है ये सेम रह रही है, डेप्थ जो है वो डिपेंड करती है कि हम नंबर ऑफ फिल्टर्स कितने लगा रहे हैं। डिपेंडिंग ऑन कि अगर हम नंबर ऑफ फिल्टर्स कम लगा रहे हैं तो हमारी डेप्थ जो है वो रिड्यूस होती रहेगी। इसका मतलब ये है कि अगर वन बाय वन जो Convolution है वो ऑपरेशन उस सिनेरियो में यूजफुल है जब हम अपनी इनपुट और आउटपुट की साइज सेम रखना चाहते हैं, लेकिन डेप्थ की साइज को हम रिड्यूस करना चाहते हैं with the passage of layers या विद द जैसे जैसे हमारे पास लेयर्स आगे चलती जा रही हैं। और इसका मतलब क्या होगा कि जो हमारी अब आगे चलकर with the passage of time जब एक्टिवेशन मैप्स हम आगे रिजॉल्व करते जाएंगे या सॉल्व कर रहे होंगे, हमारी जो प्रोसेसिंग पावर है वो हमें कम चाहिए होगी, हमारी कंप्यूटेशन जो है वो लेस एक्सपेंसिव होगी जैसे जैसे हमारे पास डेप्थ जो है वो रिड्यूस होती जाएगी। इसी चीज़ को मैंने यहाँ पे प्रैक्टिकली दिखाने की कोशिश की है। हमारे पास ये एक है इमेज, विड्थ, हाइट, सॉरी ये हाइट है, ये विड्थ है और ये डेप्थ है। 56 इंटू फिफ्टी सिक्स इंटू सिक्सटी फोर का ये इमेज है, यहाँ पे लिखा भी होगा। अच्छा, अगर मैं वन बाय वन के फिल्टर साथ कन्वॉल्व करूँ और बत्तीस फिल्टर मेरे पास हो तो रिजल्ट क्या आएगा, हाइट और विड्थ सेम रहेगी और डेप्थ जो है वो थर्टी टू हो जाएगी। तो वन बाय वन Convolution का क्या फ़ायदा हुआ, अगेन सिंपल लफ्ज़ों में कि ये हमें साइज और विड्थ और हाइट को सेम रख रही है। अच्छा, अब इस मॉड्यूल को कंक्लूड करने के लिए सिंपल मैंने एक आर्किटेक्चर है LeNet-5 के नाम से, जो लेकन और उनके साथ ग्रुप ने डिस्कवर किया था या बनाया था 1998 में, और इनका मकसद था zip code recognition. Zip codes का मतलब ये वही है जैसे पोस्टल कोड्स हमारे होते हैं, तो डिफरेंट जिप कोड से मुराद ये अभी हम यहाँ पे नंबर्स भी ले सकते हैं, maybe A B C and so on. अच्छा, अब इन आर्किटेक्चर में हमारे पास होगा क्या, मैं फिर रिपीट करता हूँ। आर्किटेक्चर से मुराद है हमारे पास Convolution लेयर्स कितनी है, हमारे पास Pooling लेयर्स कितनी है, हमारे पास एक्टिवेशन मैप्स कौन से हैं, एक्टिवेशन फंक्शंस कौन से लगे हुए हैं, RELU लगा हुआ है, ईलू लगा हुआ है, कौन सा एक्टिवेशन फंक्शन यूज़ कर रहे हैं, और Fully Connected Layers कितनी है, और यही इन्फॉर्मेशन सब चीज़ों में होगी। तो जब लेनेट की बात हम करते हैं तो लेनेट में Convolution फिल्टर से फाइव बाई फाइव साइज़ के थे, और इसमें जो स्ट्राइड था जब उनको लगाया गया तो वो वन स्ट्राइड था। Sub sampling pooling layers were applied of size two by two applied at stride two. और इसका आर्किटेक्चर क्या है, पहले Convolution, फिर Pooling, फिर Convolution, फिर Pooling, फिर Fully Connected लेयर, फिर Fully Connected लेयर। इसका मतलब क्या है कि हमारे पास जो है वो दो Convolution की लेयर्स हैं, दो Pooling की लेयर्स हैं और दो ही Fully Connected Layers हैं। यही चीज़ यहाँ पर दिखाई भी गई है जो फिगर मैंने इंटरनेट से ली है बेसिकली, कि आपके पास इनपुट इमेज है, इस पर Convolution Convolution अप्लाई करनी है, तो ये हमारे पास इमेज मैप या फीचर मैप जिनको हम कहते हैं, ये मैप्स बन जाते हैं हमारे पास। उसके बाद सब सैम्पलिंग करने के लिए यहाँ पे हम Pooling अप्लाई कर रहे हैं, फिर Convolution है, फिर ये सब सैम्पलिंग है, फिर ये Fully Connected Layers हैं, और फिर यहाँ पे आउटपुट हमारे रिजल्ट जनरेट हो रहे हैं। तो लेनेट बड़ा बेसिक्स आर्किटेक्चर था, दो Convolution हैं, हर Convolution के बाद Pooling लगी हुई है, और एंड के अंदर हमारे पास सिंपल जो है Fully Connected Layers हैं और यहाँ पर रिजल्ट जनरेट हो रहा है। तो अभी के लिए मैं यहीं पे कंक्लूड करूंगा या इस मॉड्यूल को यहाँ पे क्लोज करेंगे। सिंपल हमने इस मॉड्यूल में क्या देखा है कि पुराने आर्किटेक्चर क्या हैं, वो किन चीज़ों में कब यूज़ करने चाहिए हमारे, और उसके बाद फिर एक हमने लेनेट का आर्किटेक्चर देखा और वन बाय वन Convolution का कंसेप्ट देखा। अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है, आप भी सर्च आउट कर सकते हैं, हम असाइनमेंट के तौर पे भी आपको देंगे कि डिफरेंट आर्किटेक्चर्स कौन से हैं। अभी हम काफ़ी सारे आर्किटेक्चर्स को देखेंगे भी सही, बट स्टिल आप सर्च आउट कर सकते हो कि जी कौन कौन से आर्किटेक्चर हैं जो कॉमनली यूज़ होते हैं और वो कैसे जो है इवॉल्व हुए हैं। लेट से जी पहले अगर ले नेट था तो फिर गूगल नेट कब आया और कौन सा किस वक्त में आया। इसका आंसर मैं आपको नेक्स्ट मॉड्यूल में ख़ुद भी किसी हद तक देने की कोशिश करूँगा।